Hello everyone. Welcome to the second chapter of class 7th. The name of the chapter is A Gift of Chappals. नमस्कार सभी को, आप सभी का स्वागत है क्लास सेवन के सेकंड चैप्टर में अ गिफ्ट ऑफ चप्पल्स। शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल में नए हैं या आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपको अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाएं। अगर आपको इसमें कुछ पसंद नहीं आता है तो कमेंट करके बताएं, और अगर आपको कुछ पसंद आया है तो क्या पसंद आया है वो भी कमेंट में बताएं। इससे वीडियो बनाने के लिए और उत्साह मिलता है। तो शुरू करते हैं ये chapter, a gift of chappal. किसी ने कभी सुना है कि किसी को किसी ने एक चप्पल गिफ्ट किया है? अगर आपका आंसर हाँ है तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपका आंसर ना है तो चलिए देखते हैं कि इस चैप्टर में कौन से चप्पल को किसने और क्यों गिफ्ट किया। Smiling Rukmini threw open the door. Ravi and Meena rushed out and Ravi pulled Mridu into the house. Wait, let me take off my slippers, protested Mridu. She set them out neatly near a pair of large black ones. Those were grey actually, with dust. You could see the clear mark of every toe on the front part of each slipper. The marks for the two big toes were long and scrawny. Rukmini मुस्कुराते हुए दरवाज़ा खोलती है और रवि और मीना दोनों बाहर की ओर भागते हैं। रवि मृदु को घर के अंदर खींचने की कोशिश करता है। तब मृदु उसे रोकते हुए कहती है, रुको, पहले मेरे को अपने चप्पल उतार लेने दो। फिर वो अपने चप्पल अच्छी तरीके से उतार के एक पहले से रखे हुए काले चप्पलों के पास रखती है। वो चप्पल काले रंग के तो थे, लेकिन बहुत दिन इस्तेमाल होने के कारण और धूल के कारण वो ग्रे कलर के हो गए थे, यानी सीमेंट कलर के हो गए थे। धूल पड़ने पर चप्पलों का असली रंग छुप जाता है और वो धूल से भर जाते हैं। आप उन चप्पलों में साफ तरीके से देख सकते हो कि पाँव के निशान जो है वो गड़ गए हैं, यानी ये चप्पलें बहुत दिनों से इस्तेमाल की जा रही थी और उनमें वो जो पाँव के निशान हैं वो बिल्कुल साफ तरीके से छप गए थे, जिससे पता चलता था कि वो लंबे और पतले इंसान के पाँव हैं।
यहाँ पे मैं आपको एक मिनट आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा। आपके ही टेक्स्ट बुक में एक जगह पे एक चप्पलों का पिक्चर दिया हुआ है। अगर आप उसे देखोगे तो आपको उसमें पाँव के निशान छपे हुए दिखेंगे। ये पिक्चर अगर आप देखोगे तो इसमें आप देख सकते हो कि किस तरह से पाँव के निशान छपे हैं। ये तब होता है जब हम एक चप्पल को बहुत दिनों से तक इस्तेमाल करते हैं और वो घिस घिस कर जब हम इस्तेमाल करते हैं तो हमारे पाँव के प्रेशर से, दबाव से वो घिस घिस कर ऐसे बन जाते हैं। तो चलिए सेकंड पैराग्राफ कंटिन्यू करते हैं। Mridu did not have much time to wonder about whose slippers they were because Ravi dragged her to the backyard behind a thick bitterberry bush. There inside a torn football lined with sackling and filled with sand lay a very small kitten lapping up milk from a coconut half shell. Mridu को ज़्यादा समय नहीं मिला ये सोचने के लिए कि वो चप्पल किसके थे। उससे पहले ही रवि उसे खींचकर घर के अंदर ले जाता है और फिर घर के पिछवाड़े तक ले जाता है। वहाँ पे एक पेड़ के नीचे एक पुराने फुटबॉल के ऊपर एक बिल्ली सोई हुई है और उसको नारियल के खोल से, यानी नारियल जब हम खा लेते हैं उसके बाद जो बच जाता है नारियल का ऊपर वाला हिस्सा, उसमें थोड़ा सा दूध दिया हुआ था और वो बिल्ली उसे पी रही थी। We found him outside the gate this morning. He was mewing and mewing, poor thing, said Meena. It's a secret. Amma says Pati will leave for Padu Mama's house if she knows we have a cat. तो ये उन बच्चों का एक सीक्रेट है जो उन्होंने छुपा के रखा है। आप ये पिक्चर में देख सकते हो कि किस तरह से वो बिल्ली यहाँ बैठी हुई है और सामने उसके एक नारियल का खोल रखा है जिससे वो दूध पी रही है। तो इन बच्चों ने ये बात घर में किसी को नहीं बताई है, सबसे छुपा के रखी है, क्योंकि वो जानते थे अगर घर में ये बात पता चलती तो उनकी घर में परेशानी खड़ी हो जाती और उनकी जो पाती है यानी दादी माँ है वो घर छोड़कर उनके मामा जी के घर चली जाती। People are always telling us to be kind to animals, but when we are, they scream, Oh, don't bring that dirty creature here, said Ravi. Do you know how hard it is to get a little milk from the kitchen? Pati saw me with a glass in my hand just now.
I told her I am very hungry, I want to drink it, but the way she looked at me, I had to drink most of it to throw her off the scent. Then she wanted the tumbler back. Pati, Pati, I will wash it myself. Why should I put you to trouble? I told her. I had to run and pour the milk into the coconut shell and then run back and wash the tumbler and put it back before she got really suspicious. Now we have to think of some other way to feed Mahendran. यहाँ पे बच्चे बात करते हुए कहते हैं कि लोग पहले तो उन्हें सिखाते हैं कि सबके लिए दया दृष्टि रखो, लेकिन जब जानवरों के लिए हम करते हैं तो वो हम पे चिल्लाते हैं और कहते हैं कि इस जानवर को हमारे घर में मत लाओ। और कितना मुश्किल होता है इस छोटे से जानवर के लिए, इस प्यारे से बिल्ली के लिए थोड़ा सा दूध लाना। अभी थोड़ी देर पहले की बात है, मैं रसोई घर से थोड़ा सा दूध लेके निकल रहा था और दादी माँ ने मुझे देख लिया। उन्होंने मुझसे पूछ लिया कि ये दूध किसके लिए, तो मुझे उनसे कहना पड़ा कि मुझे भूख लगी है और मुझे पीना है। उनके नज़रों के सामने मुझे आधे से ज़्यादा दूध पीना पड़ा ताकि वो मुझ पर शक ना करें। और फिर वो मुझसे वो जो टम्बलर यानी जिसमें वो दूध पी रहा था, चाहे ग्लास हो या कटोरा हो, टम्बलर जनरली कटोरे टाइप चीज़ को कहते हैं, लेकिन शायद वो कोई ग्लास या कोई कटोरा जैसा चीज़ होगा उसके हाथ में जो दादी उससे वापस चाहती है ताकि वो उसे धो सके। तो रवि को वहाँ झूठ बोलना पड़ता है कि मैं आपको परेशान नहीं करना चाहता, मैं खुद ही धोकर इसे वापस रख दूंगा। उसके बाद वो वहाँ से भागता है और भागकर एक नारियल के खोल में बिल्ली को वो दूध वहाँ डाल देता है और फिर वापस जाकर उस कटोरे को धोकर वापस रख कर आ जाता है। वो कहता है कि कितना मुश्किल है महेंद्रन के लिए थोड़ा सा दूध लाना। अब यहाँ पे बिल्ली का नाम हमें पता चलता है, बिल्ली का नाम उन्होंने रखा है Mahendran. Mahendran, the little kitty's name is Mahendran. Mridu was impressed. It was a real name, not just a cute kitty cat name. अब मृदु उससे पूछती है महेंद्रन, यहाँ पे सवाल है, इस बिल्ली का नाम महेंद्रन है? वो पूछती है दोबारा। इस नाम से वो बड़ी प्रोत्साहित होती है क्योंकि हम लोग घर में जनरली जो पेट या पालतू जानवर रखते हैं उनके नाम कुछ अजीबो-गरीब तरह से रखते हैं। तो ये कोई क्यूट किटी कैट नेम नहीं है, ये एक सही में किसी इंसान जैसा नाम लग रहा है, तो इसलिए वो इस नाम से बड़ा प्रसन्न होती है।
Actually, his full name is Mahendra Varma Pallava Punai, M P Punai for short if you like. He is a fine breed of cat. Just look at his fur, like a lion's mane. And you know what the emblem of the ancient Pallava king was? Don't you? He looked expectantly at Mridu. Mridu giggled. अब महेंद्रन के बारे में ज़्यादा चर्चा करते हुए बताया गया है कि महेंद्रन का पूरा नाम भी है, जैसे हम लोगों का पूरा नाम होता है नाम और सरनेम या फिर टाइटल, वैसे ही साउथ इंडिया में नेम से पहले पिताजी का नाम लगाया जाता है, फिर नाम यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे महेंद्र वर्मा नाम यूज़ किया गया है, उससे पहले उसका नाम लगाया है Pallava Punai. So M P Punai short में उसका नाम बताया गया है। तो उसका पूरा नाम, बिल्ली का पूरा नाम रखा गया था महेंद्र वर्मा पल्लवा पुनाई। अब रवि उसके बारे में और बताते हुए कहता है, और यहाँ पे वो बड़ा उत्साहित भी मालूम पड़ता है जब वो बता रहा होता है बिल्ली के बारे में कि ये बिल्ली देखो कितनी उच्च कोटि की बिल्ली है, यानी इसका प्रजाति जो है, उसका जाति जो है वो बहुत अच्छा है, ये एक बहुत अच्छे नस्ल की बिल्ली है। उसके फर, यानी अगर आप उसके बालों को देखोगे या जो उसके स्किन के ऊपर जो उसके रेशे होते हैं उन्हें देखोगे तो आपको पता चलेगा कि ये कितनी अच्छी क्वालिटी की बिल्ली है। अब जनरली क्या होता है, हम लोग अगर घर पे कोई पेट रखते हैं तो हम उसे उसके ब्रीड से पहचानते हैं। जैसे अगर कोई किसी के घर में कुत्ता हो तो हम डोबरमैन रखते हैं, हम पमेरियन रखते हैं, हम लैब्राडोर रखते हैं, हम और दूसरे तरीके के जैसे बुलडॉग है या आपका दूसरे प्रजाति जिसमें से काउंट में आते हैं लैब्राडोर, हंटिंग डॉग्स में आपके आते हैं बुलडॉग, आपके दूसरे प्रकार के कुत्ते भी आप देखोगे घर में रखे जाते हैं, छोटे कुत्ते में पमेरियन होते हैं। इस तरह से हम उन्हें ब्रीड से पहचानते हैं और जो कुत्ते रखते हैं वो अपने ब्रीड के बारे में ज़्यादा चर्चा करते हैं कि हमारा इस नस्ल का कुत्ता है, ये इसलिए बहुत अच्छा है वगैरह। तो उसी तरीके से यहाँ पे भी ये इन्हें अपने बिल्ली के बारे में ज़्यादा बता रहा है। मृदु ये सब सुन के गिगल्ड यानी हंस देती है। Think I am joking? Well just wait, I will show you some time. अब वो बताता है कि तुम मजाक समझ रही हो, मैं तुम्हें बताऊंगा। It is clear you don't know a thing about history.
तो वो उसे बताता है कि तुम इतिहास के बारे में शायद नहीं जानती। Haven't been to Mahabalipuram have you तो तुम कभी महाबलीपुरम शायद नहीं गई हो। गई हो क्या? He said mysteriously अब इसमें वो जब पूछता है तो उसके सवाल में एक ऐसा तंज है जिससे हमें मालूम पड़ता है कि वो मृदु को समझाना चाहता है उसकी बात सही है। Well when our class went to Mahabalipuram I saw a statue of his thathas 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 etcetera etcetera तो यहाँ पे वो कुछ बढ़ा चढ़ा कर बोलता है कि जब वो महाबलीपुरम गया था तो वहाँ पे इस बिल्ली के दादाजी के दादाजी के दादाजी के दादाजी के और ऐसे ही उसके कई मतलब बहुत पहले के जो वंशधर थे उनको उसने देखा था, उनकी मूर्तियाँ उसने देखी थी। Fact is Mahendran here is descended from that very same ancient cat. A close relative, scientifically speaking, of none other than the lion, the Pallava lion, emblem of the Pallava dynasty. अब यहाँ वो बिल्ली के साथ सिंह को जोड़ देता है। तो वो जोड़कर ये बताना चाहता है कि ये जो बिल्ली है ये उनकी वंशधर है। जैसे हमने एक लेसन पहले पढ़ा था how the dog found himself a new master उसमें हमने पढ़ा कि डॉग जो हैं वो उल्फ के वंशज हैं। तो इसी तरह से ये सब जो रिलेशन में आते हैं तो इन्हें हम आ, कई हज़ारों सालों के बाद या कई पीढ़ियों के बाद हम कहते हैं इनके कोई बहुत पुराने नामी वगैरह लोग इनके वंशधर हैं। जैसे राजा महाराजा पहले ज़माने में होते थे तो उनके वंशज होते हैं। तो ऐसे ही यहाँ पे उसने शेर के वंशज के साथ बिल्ली को जोड़ दिया। Ravi went on walking around the bitterberry bush, waving a twig up and down, his eyes sparkling. This cat is a descendant of none other than the Mahabalipuram Rishi cat. And if I may just remind you, they worshipped cat in ancient Egypt. और अपनी बात को प्रूफ करने के लिए, साबित करने के लिए रवि यहाँ कहता है कि ये जो बिल्ली है ये बहुत ही पुराने ज़माने से इसके वंशधर हैं और ये बहुत ही अच्छी प्रजाति की है। और वो उन्हें ये भी याद दिलाना चाहता है कि इजिप्ट में बिल्लियों की पूजा की जाती थी। अगर आप किसी पिरामिड में देखोगे तो पिरामिड के ऊपर बिल्ली का फेस आपको दिख जाएगा। तो रवि इसको उसके साथ जोड़ देता है और वो तब अपने हाथ में एक डंडी लेकर इधर उधर घूम घूम के बता रहा है। वो बड़ा ही एक्साइटेड उस समय था जब वो बिल्ली के बारे में बता रहा था।
How he loved the sound of his own voice Meena and Mridu exchange look अब रवि जब इन दोनों को अपने बिल्ली के बारे में बता रहा था, ऐसा लग रहा था जैसे मानो कि रवि उसके बारे में सब कुछ जानता हो। तो मीना और मृदु एक दूसरे को देखते हैं। जैसे कभी कभी क्या होता है कि अगर हम किसी चीज़ पर बात कर रहे हैं तो हमारे दोस्त हमें घूर कर देखते हैं कि अरे भाई इतना तो मत फेंको। तो इस तरह से उन, वो भी एक दूसरे को देखते हैं कि रवि ना जाने क्या बोले जा रहा है। What does that have to do with anything Mridu demanded अब इसमें मृदु पूछ बैठती है तो उससे हमें क्या लेना देना? ये हमारे सामने एक बिल्ली है, उसके इतिहास से हमें क्या लेना देना है? हा I am telling you this cat is descendant from the Egyptian cat god no goddess Bastet yeah that's it तो अब वो और ज़्यादा अपने बात को साबित करने के लिए इजिप्ट में पूजा, पूजे जाने वाले भगवान बैस्टेट के बारे में भी बताता है। तो उस समय ये लोग उसे रोक देते हैं और पूछते हैं, सो मतलब उससे हमें क्या लेना देना? Well one of the descendant of the cat goddess was stowed away in one of the Pallava ship and his descendant was the Mahabalipuram Rishi cat whose descendant is Ravi flourished his twig at Mahendran. M P Punai here. Whoop irk he shrieked very pleasant with himself. अब वो बताता है कि किस तरह से इसके वंशज, वंशधर किस तरह से इजिप्ट से भारत आए थे। उन्होंने उसने कहा कि एक जहाज़ में छुपकर ये इजिप्ट से भारत आ गए थे और महाबलीपुरम में बस गए थे। तो वहाँ भी बिल्लियों को पूजा जाता था और उनका ही ये वंशज है जो हमारे सामने है और अपने वो हाथ में जिसने उसने लकड़ी पकड़ी हुई थी उसको दिखाते हुए कहता है, यही है आपके सामने। ये जनरली क्या होता है, जब हम किसी को प्रेजेंट करते हैं, अगर आप कोई अवार्ड फ़ंक्शन वगैरह देख लो या फिर आपके स्कूल में कोई फ़ंक्शन वगैरह होता हो तो आप देखोगे कि वहाँ एक अनाउंसमेंट होता है कि ladies and gentleman here I bring in front of you the speaker of this evening करके हम किसी को इंट्रोड्यूस करते हैं। तो उसी तरह से रवि यहाँ अपने बिल्ली को भी उनसे इंट्रोड्यूस करा रहा है। Mahendran looked up alarmed. He had just been sharpening his claws on the edge of the coconut shell, but worse than Ravi's awful oop irk was a cratch from the window. अब महेंद्रन जो है वो अलार्म्ड यानी चौंका हुआ सा दिखता है। वो अपने क्लॉज यानी पाँव के नाखूनों को एक जो नारियल का खोल उसके सामने पड़ा हुआ था उसमें वो घिस रहा था। और रवि के उप इर्ख से ज़्यादा एक भयानक आवाज़ क्रैच करके निकलती है जो कि खिड़की से आती है।
अब इस आवाज़ से महेंद्रन जो है वो घबरा जाता है। What a weird sound if Mridu was startled. MP Punai was frightened out of his wits, hair standing on end, and he bounced up and scrolled towards a bamboo tray of red chilies that had been set out to dry. Trying to hide beneath it, he tipped a few chilies over himself. Meow, he howled miserably. अब एमपी पुनाई जो बिल्ली के बारे में हम बात कर रहे हैं वो इस आवाज़ से घबरा जाती है और उसके रोंगटे खड़े हो जाते हैं। अगर आप बिल्ली आपके घर में है या आपके आस पड़ोस में है, आपने देखा होगा कि बिल्ली जब घबरा जाती है तो वो अपने पीठ को ऊंचा कर लेती है और उसके ऊपर उसके जो बाल होते हैं या उसके जो रेशे होते हैं वो खड़े हो जाते हैं। आप कार्टून वगैरह अगर देखते होगे तो कार्टून में भी आपने कई बार देखा होगा कि बिल्ली के बाल खड़े हो जाते हैं या फिर उनके जो स्किन के ऊपर जो हेयर रहते हैं वो सीधे खड़े हो जाते हैं, रोंगटे खड़े हो जाना हम जिसे कह सकते हैं। कभी-कभी हम भी अगर घबरा जाते हैं तो हमारे रेशे भी या फिर हमारे शरीर के जो छोटे-छोटे बाल होते हैं वो भी खड़े हो जाते हैं। तो इस तरह से वो बिल्ली के बाल भी खड़े हो गए और वो अपने आप को कहीं छुपाने के चक्कर में मिर्ची जो सूख रही थी एक ट्रे में उसके नीचे जाने की कोशिश करती है और वहाँ से कुछ मिर्चियाँ अपने ऊपर गिरा लेती हैं। फिर वो बिल्ली अपनी आवाज़ निकालती है, जो जनरली हर बिल्ली अपनी आवाज़ करती है मियाओ, उसी तरह इसने भी अपनी आवाज़ निकाली है। The screeching went on and on. What's that noise said Mridu. अब ये जो क्रीचिंग साउंड था, यानी जो एक तरह का कान को चुभने वाला आवाज़ था, ये चले जा रहा था। तो मृदु ने पूछा कि ये साउंड क्या है? That's Lali learning to play the violin, grunted Ravi. अब रवि उसमें चिढ़ के बोलता है कि ये लाली है जो वायलिन बजाना सीख रही है। अब वायलिन की बात आती ही आपको याद दिलाना चाहूँगा कि वायलिन जो है वो जब अगर हम सही तरीके से बजाते हैं तो बहुत अच्छा म्यूज़िक प्ले करता है, लेकिन अगर वायलिन को सही तरीके से ना बजाया जाए तो बहुत ही भद्दा सा साउंड निकालता है, जैसे कोई आ, किसी चीज़ को रगड़ने पर जैसा साउंड आता है, जैसे हम लोग बचपन में करते थे या आप लोग करते होगे, स्केल को या किसी दूसरे चीज़ को अगर हम टेबल से रगड़ते हैं तो जो साउंड आता है उसी तरह का वायलिन को अगर सही तरीके से ना बजाया जाए तो एक भद्दा सा साउंड निकलता है। She will never learn a thing. The music master just goes on playing like a train, whistling on and on, while Lali is all the time derailing, going completely off track. अब ये बताया गया है कि वो कभी वायलिन बजाना नहीं सीख सकती। म्यूज़िक मास्टर जो है, म्यूज़िक सर जो है, वो इतना बढ़ी बढ़िया तरीके से बजाते हैं, ऐसा लगता है जैसे कोई रेल पटरी पर चल रही हो, और लाली का ट्रेन हमेशा पटरी छोड़कर उतर जाता है।
अब part two. Mridu crept up to the window. Lali was sitting a little distance away awkwardly, holding her violin and bowstring, her elbow jutting out and her eyes glazed with concentration. In front of her, with most of his back to the window, was the bony figure of the music master. He had a mostly bald head with a fringe of oiled black hair falling around his ears and an old-fashioned tuft. A gold chain gleamed around his leathery neck and a diamond ring glittered on his hand as it glided up and down the stem of the violin. A large foot struck out of beneath his gold-bordered vesti edge and was beating time to time on the floor with the scrawny big toes. इस पैराग्राफ में म्यूजिक मास्टर का डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है। लाली जो खिड़की के पास बैठी थी और उसके हाथ में वायलन जो था और जो बो स्ट्रिंग, बो स्ट्रिंग यानी जो वायलन बजाते हैं उसके लिए हम एक स्ट्रिंग का इस्तेमाल करते हैं, यानी एक डंडी जैसा चीज़ होता है उसमें एक तार लगी होती है जिसे हम वायलन के तारों से रगड़ कर म्यूज़िक निकालते हैं। वो उसके हाथ में थी और बड़े ही ऑकवर्ड तरीके से बेचारे ढंग से उसने उसे पकड़ा हुआ था। उसके सामने बैठे थे म्यूज़िक मास्टर जो कि खिड़की के साथ लगकर बैठे थे। उनका शरीर बहुत ही दुबला पतला था, उनके सर पे बाल करीब करीब नहीं थे, फिर भी थोड़े से बाल पीछे की ओर थे जिसमें उन्होंने चोटी बना रखी थी और तेल लगाकर उसे रखा हुआ था। उन्होंने एक पुराने तरीके की धोती पहन रखी थी जिसके बॉर्डर में गोल्डन बॉर्डर था। अगर आप धोती पहने हुए किसी इंसान को देखोगे तो किसी भी धोती के एज में एक बॉर्डर होता है। जैसे आपके घर पे अगर मम्मी साड़ी पहनती हैं तो उनके साड़ी में एक बॉर्डर होता है। साड़ी के बॉडी में तो अलग अलग कलर हो सकते हैं, लेकिन एक बॉर्डर फिक्स्ड होता है। वैसे ही धोती में भी नीचे की ओर एक बॉर्डर होता है। तो इन साहब के धोती में भी एक बॉर्डर था, उनके गले में एक गोल्ड चेन थी और उनके हाथ में एक डायमंड रिंग था। अब गोल्ड चेन और डायमंड रिंग की बात यहाँ इसलिए की गई है ये बताने के लिए कि म्यूजिक मास्टर एक अच्छे वेल एस्टैब्लिश्ड फैमिली यानी अच्छे रोजगार करते थे या अच्छा इनकम करते थे, उनके पास गोल्ड चेन थी, डायमंड रिंग था, यानी पैसे उनके पास थे और वो अपने पैरों से ज़मीन पर थाप दे रहे थे। अब थाप ये होता है कि कभी-कभी हम जब किसी म्यूज़िक टीचर को देखते हैं या डांस टीचर को देखते हैं, वो थाप देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे हो सकता है वो हाथ से इस तरह के थाप हो सके या फिर ज़मीन पे पाँव पटक पटक के थाप देते हैं। जनरली म्यूज़िक टीचर इन सब में वो ता धिन धिन ता करके भी समझाते हैं, तो इससे क्या होता है वो अपना जो फ्लो मेंटेन करते हैं।
He played a few notes. Lali stumbled behind him on her violin, which looked quite helpless and unhappy in her hands. अब यहाँ आप इस पिक्चर में देख सकते हो म्यूज़िक मास्टर बैठे हुए हैं खिड़की के तरफ पीठ करते हुए, लाली उनके सामने बैठी हुई है और म्यूज़िक बजाना सीख रहे हैं। तो इस पिक्चर में अगर आप देखो ध्यान से तो म्यूज़िक मास्टर के वायलिन से निकले हुए सुर कितने समान तरीके से निकल रहे हैं, जो पिक्चर में आपको म्यूज़िक नोट से बताए गए हैं, और यहाँ इसके म्यूज़िक नोट इधर उधर भाग रहे हैं, यानी ये अब तक म्यूज़िक बजाना ठीक से नहीं सीख पाई। और लाली के हाथ में जो उसका वायलिन है वो भी बड़ा ही बेचारे तरीके से लग रहा था, खुश नहीं था। म्यूज़िक उसे, शायद वायलिन उसे पसंद नहीं कर पा रहा था या उसके हाथ में बेचारा लग रहा था। The music master note seemed to float up and settle perfectly into the invisible track of the melody. It was like the wheels of train fitting smoothly into the rails and whistling along. As Ravi said, Mridu startled at that huge be- bearing hand moving effortlessly up the violin stem, making lovely music. अब म्यूजिक मास्टर जो थे वो हाथ में जो डायमंड रिंग पहने हुए थे उसी हाथ से वो वायलिन बजा रहे थे। अब उनके वायलिन बजाने को कंपेयर किया गया है जैसे कि कोई रेलगाड़ी हो और पटरी पर बहुत ही आराम से दौड़ रही हो, लेकिन लाली जब बजाती है तो ऐसा लगता है जैसे कि ट्रेन पटरी छोड़कर भाग गई। Squawk, there was Lali derailing again. अब फिर से लाली का म्यूजिक नोट हट गया, फिर से उसने एक अजीब सी आवाज़ निकाल दी। अम्मा, come a wail from the gate. अम्मा, ओ। अब ठीक उसी वक्त एक गेट से आवाज़ सुनाई देती है, कोई चिल्ला रहा है, अम्मा, ओ अम्मा, यानी शायद ये कोई भिखारी है जो भीख मांगने आया है। Ravi, send the beggar away, cried his mother from the back veranda where she was chatting with Tapi. He was been coming here every day for the past week and it's time he found another house to beg from, Pati explained to Tapi. अब क्या होता है कि जब ये आवाज़ आती है तो यहाँ से उसकी माँ चिल्लाकर कहती है कि भगा दो उस भिखारी को, वो करीब करीब एक हफ्ते से, पास्ट वीक यानी पिछले एक हफ्ते से वो यहाँ रोज़ आ जाता है और उसे खाना चाहिए होता है या भीख चाहिए होती है, तो अब उसे कोई नया घर ढूंढ लेना चाहिए, उसे जाकर बता दो। Mridu and Meena followed Ravi out. The beggar was already in the garden making himself quite at home. He had spread his upper cloth under the neem tree and was learning, sorry, leaning against its trunk, apparently prepared to take a little snooze, while he waited for the alms to appear. Go away, said Ravi sternly. My Pati says it's time you found another house to beg from.
अब मृदु और मीना रवि के पीछे पीछे चल देते हैं। वो जो भिखारी है वो गार्डन में यानी बगीचे में पहुँच गया था। अपने लिए वो आराम की थोड़ी जगह बनाना चाहता था, इसलिए वो उसने अपने कंधे पे रखा हुआ गमछा या फिर कंधे पे रखा हुआ शायद कोई कपड़ा है जो उसने नीचे पसार दिया था। अब वो नीम के पेड़ के नीचे थोड़ी देर विश्राम करना चाहता था या आराम करना चाहता था और शायद वो थोड़ी देर सोना भी चाहता था। स्नूज यानी छोटी सी नींद जो हम खाने पीने के बाद लेते हैं, वैसा कुछ थक जाने के बाद हम अगर थोड़ी देर सो जाते हैं उसे स्नूज कहा जाता है। तो वो वहाँ सोना चाहता था ताकि जब तक उसका खाना उस तक पहुँचे वो थोड़ी देर आराम कर ले। तभी रवि उसके पास जाकर चिल्लाता है, चले जाओ यहाँ से, तुम्हारे यहाँ कोई जगह नहीं है। मेरी दादी कहती है तुम्हें दूसरा घर ढूंढना चाहिए भीख मांगने के लिए। The beggar opened his eyes very wide and gazed at each of the children one by one. The ladies of the house, he said at last in a voice choked with feeling, are very kind souls. I have kept my body and soul together on their generosity for a whole week. I cannot believe that they would turn me away. He raised his voice, Amma! Oh, Amma! Said his wail might be, but it certainly wasn't feeble. It began in a deep, strong rumble somewhere in his withered belly and came booming out of his mouth, with its few remaining teeth stained brown with betel chewing. अब ये भिखारी जो है वो अपनी आंखें बड़ी बड़ी करके बच्चों की तरफ देखता है और फिर कहता है कि इस घर की औरतें ये बहुत दयालु हैं। ये कहते कहते उसकी आवाज़ अटक जाती है क्योंकि बेचारा जब ना सुनता है दोपहर के टाइम उसने सोचा था कि उसे कुछ खाना मिल जाएगा लेकिन उसे नहीं मिल रहा है, तो बड़ा ही दुखी होकर कहता है कि इन औरतों के वजह से एक हफ्ते से मैंने अपने शरीर में प्राण बसा रखे हैं, यानी एक हफ्ते से वो उसे खाना दे रही हैं और इसी वजह से वो ज़िंदा है। तो वो कहता है कि इस तरह से वो मुझे नहीं भगा सकती। उसे लगता है कि शायद ये बच्चे आकर अपनी तरफ से बात कह रहे हैं, तो इसीलिए वो और ज़ोर से आवाज़ लगाता है, अम्मा ओ अम्मा कहकर जब वो आवाज़ लगाता है तब कहीं ना कहीं उसके खाली पेट से वो आवाज़ निकलती है। अब होता क्या है, जब हम आवाज़ करते हैं तो वो आवाज़ हमारे गले से निकलती है, लेकिन जब हम ज़ोर से चिल्लाते हैं तो कहा जाता है कि पेट से आवाज़ निकली। तो यहाँ उसकी खाली पेट से आवाज़ निकली है, भूख के मारे बेचारा भूखा है और वो भूख के मारे जो चिल्लाता है वो आवाज़ ऐसे लगती है जैसे उसके खाली पेट से वो आवाज़ बाहर निकल के आई है। और उसके मुंह से जो निकल रही है आवाज़ वो उसके कुछ पुराने टूटे हुए दांतों के बीच से, जो कि पहले ही पान खा खा कर लाल हो चुके हैं, उसमें से वो आवाज़ बाहर निकलती है।
Ravi, tell him there is nothing left in the kitchen, called Rukmani, and he is not to come again, tell him that. She sounded fed up. अब उस तरफ से आवाज़ आती है, रवि इसे बता दो कि किचन में या रसोई घर में और कुछ नहीं है और उसे यहाँ नहीं आना है, बता दो उसे इस तरह से। तो शायद वो बहुत बेजार हो चुकी हैं, विरक्त हो चुकी हैं इस भिखारी को हर एक हफ्ते से खाना खिला खिला के हर रोज़ चला आता है, तो वो बहुत चिढ़ गई हैं। तो उन्होंने जो आवाज़ रवि को लगाई थी वो रवि को दोबारा बोलनी नहीं पड़ी। Ravi did not have to repeat it all to the beggar. What his mother said had been easy for them all to hear. There under the neem tree, the beggar sat up and sighed. अब रवि को वो दोबारा बेगर को बताने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, क्योंकि उसकी माँ ने जो बताया था वो इतना साफ और ज़ोर से था कि सबको सुनाई दे गया। अब बेचारा ये भिखारी वहाँ से उठ बैठा, यानी जो वो लेटा हुआ था वो उठकर बैठ गया और एक, अ, सांस उसने बाहर छोड़ी। ये कब होता है ना, जब हम किसी चीज़ के ऊपर थक जाते हैं या फिर हम किसी चीज़ की आशा खो देते हैं, तब हमारे मुंह से ऐसी आवाज़ या ऐसी सांस निकलती है, जिसे हम दीर्घ निश्वास भी कहते हैं, हाय भी कह सकते हैं। I will go, I will go, he said wearily. Only let me have a rest here under this tree. The sun is so hot, the tar has melted on the road, my feet are already blistered. He stretched out his feet to show large pink peeling blisters on the sole of his bare feet. अब ये जो भिखारी था उसने कहा मैं चला जाऊंगा, मैं चला जाऊंगा, बस थोड़ी देर मुझे यहाँ पेड़ के नीचे आराम कर लेने दो, बाहर सूरज बहुत गर्म है और रोड पे जो टार यानी डांबर, अ, जिससे हम रोड बनाते हैं वो डांबर बहुत गर्म है और, अ, मेरे पैर वैसे ही छाले पड़ गए हैं। तो ये कहते कहते वो अपना पाँव बच्चों को दिखाता है और उसके पाँव के नीचे हम देख सकते हैं, यानी इन बच्चों ने देखा है कि उसके पाँव में छाले पड़ गए हैं, क्योंकि वो खाली पैर इस गर्मी में बाहर घूमता रहता है। I suppose he doesn't have the money to buy chappals, Mridu whispered to Meena. Ravi, have you got an old pair in the house somewhere? अब बच्चे आपस में बात करते हैं कि शायद इस गरीब इंसान के पास चप्पल खरीदने के लिए भी पैसे नहीं हैं। तो ये पूछते हैं कि क्या घर पे कोई पुराने चप्पल हैं जो इसके लिए हम दे सकें। I don't know, said Ravi. Mine are too small to fit his feet, or I would have given them to him. And his feet were larger than Mridu's and Meena's. Ravi कहता है मुझे नहीं मालूम, और मेरे चप्पल इसको छोटे आएंगे, अगर मेरे चप्पल इसे आ जाते तो मैं अपने चप्पल दे देता, यहाँ तक कि मृदु और मीना के चप्पल भी इसके पाँव में नहीं आएंगे।
The beggar was shaking out his upper cloth and tightening his dhoti. He raised his eyes and looked fearfully at the road, gleaming in the afternoon heat. अब तब तक ये भिखारी जो है वो अपनी जगह से खड़ा हो गया था। उसने अपने कंधे पे जो कपड़ा बिछाया हुआ था वो कपड़ा उसने अपने कंधे पे फिर वापस रख लिया था और अपनी धोती कस ली थी। वो बेचारे नज़रों से बाहर देख रहा था रास्ते की तरफ, क्योंकि अब उसे उस रास्ते पे जाना है जो पहले ही गर्मी से बहुत तती पड़ी हुई है, यानी हीट होके है। अब अगर वहाँ जाएगा तो उसका ताप से उसके पैर जलने का खतरा उसको लगा। He needs something on his feet, Meena said, her big eyes filling. It's not fair. Shh, said Ravi. I am thinking about it. Bubbling, it's not fair, it's not fair, isn't going to help. अब मीना कहती है कि बेचारे के पाँव में इतने छाले पड़े हुए हैं, ये इस तरह से बाहर जाएगा धूप में फिर तो इसके पाँव जल जाएंगे। तभी रवि उसे रोकते हुए कहता है चुप। ये जनरली हम किसी को चुप कराने के लिए बोलते हैं। तो रवि उसे चुप कराता है और सोचने लगता है कि क्या दिया जाए, और बड़बड़ाता है। बब-, बबलिंग यानी वो अपने आप में कुछ बोलता है। It's not fair, it's not fair, ये सही नहीं है, ये सही नहीं है, ये काम नहीं आएगा, अच्छा ये ऐसा नहीं, वो अपने आप में बात करता रहता है। In two minutes he will be frying his feet on that road. अगले दो मिनट में वो अपने पाँव को उस गर्म डांबर के ऊपर चलने के बाद जला रहा होगा। What he need is a pair of chappal. उसे चाहिए एक जोड़ी चप्पल। So where do we get them? Come let's search the house. He pushed Mridu and Meena into the house. तो चलो घर में जाकर ढूंढते हैं कि कोई चप्पल अगर उसके माप का मिल जाए तो हम उसे दे देंगे। Just as she stepped into the veranda, Mridu's eyes fell on the old looking chappals she had noticed when she arrived. Ravi, she whispered to him, whose are those? अब जैसे ही वो वरांडा में जाते हैं, वरांडा यानी हमारे घर के सामने जो आंगन जैसा होता है उसे हम वरांडा कह सकते हैं, या फिर अगर आप चाल वगैरह में रहते हो तो किसी भी कमरे में जाने से पहले एक लंबा जगह पड़ता है जो सारे घरों को कनेक्ट करता है, उसे वरांडा कहते हैं। अब मृदु की आंखें उन चप्पलों पे पड़ती हैं जो वो आते वक्त जिस जिसके बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं, जो वो आते वक्त जो बाहर पड़े हुए थे काले से चप्पल धूल में मैले हो गए थे, वो उन्हें देखती है। अब वो रवि से पूछती है ये चप्पल किसके हैं। Ravi turned and glanced at the shabby looking but sturdy old slippers. He beamed and nodded. These are just the right size, he said, picking them up. Mridu and Meena followed him nervously back to the garden. अब रवि जैसे ही उन चप्पलों को देखता है उसे लगता है ये चप्पल उसके पाँव के लिए सही है और वो उन चप्पलों को उठा लेता है और फिर बगीचे की ओर चलने लगता है। Here, said Ravi to the beggar, dropping the slippers in front of the old man. Wear this and don't come back. The beggar started at the slippers, hurriedly flung his towel over his shoulder, pushed his feet into them and left muttering a blessing to the children. In a minute he had vanished around the corner of the street.
अब रवि उसके सामने आता है, वो चप्पल उसके सामने फेंकता है और कहता है कि ये लो, इसे पहन लो और दोबारा यहाँ वापस मत आना। वो भिखारी उन चप्पलों को देखता है, जल्दी से अपने कंधे पे अपना जो कपड़ा है वो उसे डाल लेता है और अपने पाँव को उन चप्पलों में डालकर वहाँ से इन बच्चों को आशीर्वाद देते हुए निकल लेता है। देखते ही देखते वो घर के बाहर जाकर आगे वाले नुक्कड़ से गायब हो जाता है, यानी वो जल्दी जल्दी में वहाँ से निकल लेता है। The music master came out of the house and took an unappreciative look at the three of them sitting quietly under the tree playing marble. Then he searched for his chappal in the veranda where he had put them. अब म्यूजिक मास्टर घर से बाहर निकलते हैं और इन बच्चों को देखते हैं। उन बच्चों को देखकर उन्हें ज़्यादा खुशी नहीं होती, वो थोड़े से उन्हें आ, सही नज़र से नहीं देखते कि ये बच्चे यहाँ बैठ के क्या कर रहे हैं। जैसे हम लोग अगर कहीं जा रहे हों और हम रोड साइड पे किसी लोगों को देखें जो बिना किसी काम के बैठे हुए हैं, तो हम किस तरह से उन्हें तिरछी निगाहों से देखते हैं, तो वो उसी तरह से उन्हें देखते हैं और अपने चप्पल को ढूँढने लगते हैं, क्योंकि चप्पल उन्होंने वहीं रखी थी। Lali, he called after a few moment. She hurried up to him. अब वो आवाज़ लगाते हैं लाली को, क्योंकि उन्हें अपने चप्पल नहीं मिल रहे हैं। तो लाली वहाँ दौड़कर पहुँचती है। Have you seen my chappals my dear? I remember having kept them here. वो पूछते हैं, अच्छा बच्चा, यहाँ पे मैंने अपने चप्पल रखे थे, तुमने देखे क्या? Ravi, Mridu and Meena silently watch Lali and the music master search every corner of the veranda. He scurried around, looking over the railing and the crouching near the flower pot to look between them. Brand new they were. I went all the way to Mount Road to buy them, he went on saying. They cost a whole month fee, do you know? अब म्यूजिक मास्टर जो हैं वो वहाँ बड़बड़ा रहे थे, चिल्ला रहे थे कि पूरे नए थे मेरे चप्पल, मैं माउंट रोड जाकर उन चप्पलों को खरीद के लाया था और तुम जानती हो बहुत महंगे थे, तुम्हारी एक मंथ की फ़ी जितनी चप्पल की कॉस्ट थी, तो वो चप्पल बहुत ही महंगे चप्पल थे। Soon Lali went in to tell her mother. Rukmani appeared, looking harassed with Pati following her. Where could they be? It's really quite upsetting to think someone might have stolen them. So many vendors come to the door, worried Pati. अब लाली अंदर चली जाती है और अपनी माँ को बुलाकर लेके आती है। रुक्मणी बाहर निकलती हैं, उनके पीछे पीछे उनकी दादी माँ भी बाहर आती हैं, पाती, और आकर इधर उधर ढूंढने लगते हैं। जब वो ढूंढकर चप्पल नहीं मिलता तब दादी माँ कहती हैं कि ये बड़ा ही दुखद चीज़ है कि यहाँ पे दिन भर में पता नहीं कितने वेंडर यानी सामान विक्रेता जो लोग घर पे आके हमें सामान बेचते हैं, फेरी वाले आते हैं, तो उनमें से किसी ने चप्पल चुरा लिया, बहुत बुरी बात है। Rukmani caught sight of Ravi, Mridu and Meena sitting under the tree. Have you children? She began, and then seeing they were Curiously quiet, went on more slowly. Seen anyone lurking around the veranda? A sharp V-shaped line had formed between her eyebrows. Another straight, tighter one appeared in a place of her usually soft, pleasant mouth. Rukmani was angry. Though Mridu was a shiver, she would not be so upset if she knew about the poor beggar or sores on his feet. She tried to tell herself. अब रुक्मणी पहले तो चिल्लाकर बच्चों से पूछती है, अरे बच्चों क्या तुमने, फिर वो अचानक से शांत हो जाती है क्योंकि जब वो देखती है मृदु, मीना और ये सब चुपचाप बैठे हुए हैं, रवि चुपचाप बैठे हुए हैं, तो वो ज़रा शांति से पूछती है, क्या तुमने किसी को यहाँ पे देखा है जिसने ये चप्पलें ली हैं? उन्हें आ, इन बच्चों पे पूरा शक था क्योंकि जो वी शेप लाइनिंग, यानी जब हम किसी को डाउट में पूछते हैं तो हमारी भौएँ यानी आँख के ऊपर जो हिस्सा है वो जब वी शेप में आ जाता है तो हम किसी को डाउट में पूछते हैं, तो वैसा एक्सप्रेशन रुक्मणी का था। और उनके चेहरे पे हमेशा एक मुस्कान होती थी, आज वो मुस्कान भी नहीं है, वो बड़े से गुस्से वाले मूड में दिख रही थी। मृदु ये सब देखकर घबराकर कांपने लगी। उसे लगा कि शायद अगर उन्हें मालूम पड़ता कि उस बेचारे भिखारी को इतनी तकलीफ थी और हमने वो चप्पल उसे दे दिया तो ये उतना गुस्सा नहीं करती, लेकिन वो कुछ बोल नहीं पाई। Taking a deep breath she cried, Rukmani, there was a beggar here, poor thing, he had such boils on his feet. अब गहरी सांस भरते हुए उन्होंने हिम्मत करके कहा कि रुक्मणी, यहाँ पे एक गरीब भिखारी आया था, उसके पाँव में छाले पड़े थे। अब ये क्या होता है, जब बच्चे कोई गलती करते हैं या उन्हें डांट का डर रहता है तो वो बड़े आराम से प्यार से बात को समझाने की कोशिश करते हैं कि गलती उनकी नहीं थी। सो सेड रुक्मणी ग्रिमली। अब रुक्मणी जो है बड़े गुस्से से पूछती है, तो इसका मतलब क्या है? Turning to Ravi, you gave the music master chappal to the old beggar who turns up here. अब वो गुस्से में रवि को डांटते हुए कहती हैं कि तुमने म्यूजिक सर का चप्पल उस भिखारी को दे दिया जो यहाँ आता था। Children these days groaned Pati. अब पति ने कहा आजकल के बच्चे, ये जो डायलॉग है आजकल के बच्चे, ये हम सभी ने कभी ना कभी सुना होगा, क्योंकि हमेशा हमारे जो बड़े हैं वो हमसे ये कहते रहते हैं आजकल के बच्चे ऐसा करते हैं, हमारे समय पे ऐसा नहीं था। तो दादी वही वही बात बोलती है। Amma, didn't you tell me about Karna who gave away everything he had, even his gold earring? He was so kind and generous. अब रवि वहाँ बोलता है कि माँ तुमने मुझे बताया था ना कर्ण के बारे में, जिसने अपने कवच कुंडल तक दान कर दिए थे। तो अगर आप ये कहानी जानते हो कर्ण के बारे में तो आप ये समझ गए होंगे, अगर नहीं जानते तो मैं आपको कम में समझा देता हूँ, क्योंकि इसे एक्सप्लेन करने जाएंगे तो बहुत बड़ा हो जाएगा। कर्ण दानवीर कर्ण के नाम से जाने जाते थे। एक बार उनके सामने एक ब्राह्मण आते हैं और वो उनसे दान के रूप में उनके कवच और कुंडल मांगते हैं। कवच यानी जो कवच उनकी प्रोटेक्शन के लिए था, उनकी रक्षा के लिए था, और कुंडल जो वो कान पे पहनते थे जिसे इयरिंग भी कहा जाता है। तो कर्ण ने उसे दान कर दिया था।
Silly, snapped Rukumani. Karna did not give away others people thing, he only gave away his own. तो अब उन्हें ये समझाती हैं कि कर्ण ने अपने चीज़ें दान की थी, किसी दूसरों की नहीं। But my chappal would not have fitted the beggar's feet. Ravi rushed bashly on. And Amma, if they did fit, would you really not have minded? तो अब रवि बताता है कि मेरे चप्पल उसके पाँव में नहीं आते और अम्मा उसे डांटते हुए कहती है अगर आ जाते तो तुम अपनी चप्पल दे देते। Ravi said Rukumani very angry now, go inside this minute. अब वो डांट के रवि को कहती हैं रवि तुम अभी के अभी अंदर जाओ। She hurried indoor and brought out Gopu Mama's hardly worn new chappal. This should fit you, sir. Please put this on. I am so sorry, my son, he has been very naughty. The music master eyes lit up. He put them on, trying not to look too happy. Well, I suppose this will have to do. These days children have no respect for elder. What to do? A Hanuman incarnate. Only Rama can save such a naughty fellow. Rukumani's eyes flashed. She didn't seem to like Ravi being called a monkey, even a holy monkey. She stood stiff and straight by the front door. It was clear she wanted him to leave quickly. अब जल्दी जल्दी में रुक्मणी अंदर जाती हैं और गोपू मामा के न, बहुत कम पहने हुए, यानी बहुत कम दिन उन्होंने वो चप्पल पहने थी, करीब करीब नए चप्पल लाकर उन्हें दे दी और कहा कि आप इन्हें पहन लीजिए, शायद ये आपके पाँव के लिए सही नाप के हैं। उन चप्पलों देखकर म्यूजिक मास्टर की आंखें खिल जाती हैं, लेकिन वो अपनी खुशी को छुपाते हुए चप्पलों को पहन लेता है और कहता है आजकल के बच्चे ये किसी भी बड़ों का सम्मान नहीं कर सकते, सब के सब हनुमान हैं, बंदर हैं। अब ये सुनकर रुक्मणी को बड़ा गुस्सा आता है। वो अपने बच्चे को बंदर नहीं मान सकती थी, यहाँ तक कि अगर भगवान के रूप में हनुमान भी नहीं मान सकती थी, क्योंकि कुछ भी हो वो उसके बच्चे को बंदर बोल रहे थे। तो वो चाहती थी कि म्यूजिक मास्टर तुरंत वहाँ से चले जाएं। When he had clattered off in his new chappal, she said, Mridu, come in and have some tiffin. Honestly, how do you children think of such things? Thank God your Gopu Mama doesn't wear his chappal to work. As she walked towards the kitchen, Mridu and Meena, she suddenly began to laugh. But he is always in such a hurry to throw off his shoes and socks and get into his chappals as soon as he comes home. What your mama going to say this evening when I will tell him I gave his chappal to the music master? Story by Vasanta Surya. अब जब वो मास्टर जी चले जाते हैं अपने चप्पलों को पहनकर, यानी गोपू मामा के करीब करीब नए चप्पलों को पहनकर, तब ये सब घर के अंदर जाने लगते हैं और मृदु को ये कहती हैं कि आओ और कुछ नाश्ता कर लो। अब वो कहती हैं कि आजकल के तुम बच्चे, तुम्हारे दिमाग में कहाँ कहाँ से क्या क्या सब घुसता है। ये कहते हुए वो अचानक से हंस पड़ती हैं और वो हंसते हुए कहती हैं, चलो शुक्र है कि तुम्हारे गोपू मामा चप्पल पहन के ऑफिस नहीं जाते, लेकिन मैं उनको शाम को क्या कहूँगी? जब वो आएंगे अपने जूते और मोजे उतारने के बाद वो अपने चप्पलों को ढूंढेंगे, क्योंकि वो अपने चप्पलों को पहनना चाहेंगे शाम को, तो मैं उनसे क्या कहूँगी कि मैंने उनके चप्पल म्यूज़िक मास्टर को दे दिए। ये कहकर वो हंसने लगती हैं। इसी के साथ ये कहानी ख़त्म होती है। और कई सवालों में एक सवाल ये है, क्या उन बच्चों ने सही किया या नहीं, ये मैं आप पे छोड़ता हूँ, आपकी समझ पे छोड़ता हूँ। दूसरा सवाल ये भी है कि जो चीज़ रुकुमनी ने की, क्या वही चीज़ बच्चों ने नहीं की? दोनों ने एक जैसी ही गलती की थी, तो इसमें सही कौन और गलत कौन, ये आपकी समझ पे छोड़ता हूँ। तो इसी के साथ ये कहानी ख़त्म होती है। अगर आपको ये एक्सप्लेनेशन, ये कहानी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप में इसमें कुछ नहीं पसंद आया तो कमेंट करके बताएं, और आपको अगर इसमें कुछ पसंद आया हो तो वो भी कमेंट करके बताएं कि आपको इसमें क्या पसंद आया। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आगे आने वाले वीडियो को आप देख सकें। Thank you.